मैं Rashmi Bhelwa, सहायक प्राध्यापक वनस्पति शास्त्र, शासकीय नगरीय कल्याण महाविद्यालय नन्नी नगर, दुर्ग, छत्तीसगढ़ से। आज मैं Mycoplasama के बारे में बताऊंगी, जो कि B.Sc फर्स्ट ईयर के पेपर फर्स्ट के Unit-5 में आता है। यहाँ पर हम देखें कि Mycoplasama की हिस्ट्री क्या है, किस तरीके से जो है ये पहले इनके बारे में हमको क्या पता था या इससे हमको क्या समझ में आता है। Mycoplasama जो है सबसे छोटे इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंटली रिप्लिकेटिंग प्रोकैरियोट्स होते हैं। इनको जो है सबसे पहले पाश्चर ने देखा था, उन्होंने इसे एटीन सेंचुरी में देखा था और उन्होंने क्या देखा कि उन्होंने पालतू पशुओं में देखा कि प्लूरोनिमोनिया नामक रोग जो है वो होता है, लेकिन इसका रोग कारक क्या है उसको वो संवर्धन माध्यम में जो है वो अलग करने में असफल रहे और उन्होंने इस डिजीज को जो है ग्लो गो प्लूरोनिमोनिया नामक रूप में जो है वो उन्होंने कहा। परंतु ये जो है उसके बाद इसके ऊपर खोज होते रहे और बाद में जो है नॉकर्ड और रॉक्स ने अठारह सौ अंठानवे में ये बताया कि प्लूरोनिम जो Mycoplasama है ये आ, स, ये पाया जाता है, रोग फैलाने वाला है और ये बहुत, इसको हम बहुरूपी बोल सकते हैं। इनकी जो संरचना है वो हमेशा बदलती रहती है। Mycoplasama पैरासाइट या सेप्रोफाइट के रूप में होता है और करीब-करीब 200 Mycoplasama की जो है बॉडीज जो है वो पाई जाती है। ये हमें गंदे नाले में, प्लांट्स में, एनिमल्स में, इंसेक्ट्स में, नमी वाली जगह में, गर्म पानी के झरनों में, सब जगह जो है वह पाई जाती है। और तो और हाई टेम्परेचर एनवायरनमेंट में भी ये उपस्थित रहती है। अगर इससे ग्रसित कोई पौधा है तो उसके फ्लोएम टिश्यू में ये पाई जाती है और बायोलॉजिकली जो है ये मनुष्यों में भी मिलने मिलती है इसकी कुछ स्पीशीज, जैसे कि Mycoplasma ओराले, ओराले, Mycoplasma सैलिवेरियम और हर एक जो हेल्दी ह्यूमन बॉडी है इसमें ये यंग्स में ये पाया जाता है। इसके अलावा Mycoplasma होमिनिस जो है वो सेक्सुअली एक्टिव एडल्ट्स में पाया जाता है इसकी अधिकतर मात्रा। फिर इससे कुछ रोग भी जो है वो फैलते हैं, जैसे कि फेरिंग्स और जेनेटो यूरिनरी ट्रैक्ट के डिजीज जो कि माइकोप्लाज्मा के द्वारा होते हैं और ये मनुष्यों में पाए जाते हैं। इसका हम सिस्टमेटिक पोजीशन देखें तो ये पाया जाता है prokaryotic Scutobacteria, Mollicutes, Mycoplasmatales, Mycoplasmataceae and Mycoplasma. इसके जनरल कैरेक्टर देखें तो ये नॉन मोटाइल प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं और इन ये अंडे की, जैसे कि तले हुए अंडे के शेप में अपनी कॉलोनी जो है वो बनाते हैं। इनका शेप हर समय बदलता रहता है, वो निर्भर करता है कि किस कल्चर मीडिया में हम इसको उगा रहे हैं। ये रॉड के समान, रिंग के समान आदि रूप में जो है ये पाए जा सकते हैं। और कुछ जो माइकोप्लाज्मा जो है वो स्फेरिकल शेप में भी हमको मिलते हैं। ये बैक्टीरियल फिल्टर को क्रॉस कर लेते हैं और इनके चारों ओर रिजिड सेल वॉल नहीं पाई जाती। सेल्स जो हैं वो सॉफ्ट ट्रिपल लेयर्ड लाइपोप्रोटीनियस मेम्ब्रेन से घिरी हुई होती है और यू और इसके अंदर साइटोप्लाज्म में जो है राइबोसोम पाया जाता है। साथ ही साथ जो है वो इसके अंदर जो राइबोसोम जो उपस्थित होता है वो बैक्टीरिया से जो है सिमिलैरिटीज जो है वो दर्शाता है। न्यूक्लियोप्रोटीन एंड न्यूक्लिक एसिड जो है वो भी पाए जाते हैं। राइबोसोम्स भी पाया जाता है। साथ या और उसके अलावा फाइब्रल डीएनए भी उपस्थित होता है और इसका फाइब्रल डीएनए का डबल स्टैंडर्ड हेलिक्स जो है वो पाया जाता है। माइकोप्लाज्मा जो है बहुत ही धीमे विकसित होने वाला जीव है। बैक्टीरिया की तुलना में यह स्लो ग्रो होता है और इसके ग्रो होने के लिए हमको स्टेरॉइल और उनका न्यूट्रिशन जो है वो हमको चाहिए रहता है। ये एंटीबायोटिक्स जैसे कि पेनिसिलिन, सिफेलोरिडीन, विनकोमाइसिन आदि से जो है इनके ऊपर, इसके ऊपर इनका कोई असर नहीं होता, परंतु टेट्रासाइक्लिन जो है वो उससे जो है ये ख़त्म होते हैं, उनके उसके प्रति ये सेंसिटिव होते हैं। इनको हम 40 से 55 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी जो है अगर 15 मिनट तक टेम्परेचर दें तो ये उससे भी जो है वो मारे जा सकते हैं। ये स्पोर्स नहीं बनाते और बाइनरी फिजन के द्वारा जो है ये रिप्रोडक्शन करते हैं। यदि हम इसका सेल स्ट्रक्चर देखें तो इसका सेल्स जो है अलग अलग शेप और साइज़ के होते हैं और रिजिड सेल वॉल जो है वो नहीं पाई जाती, बल्कि तीन लेयर वाली लाइपोप्रोटीनियस यूनिट मेम्ब्रेन पाई जाती है और ये यूनिट मेम्ब्रेन जो है वो साइटोप्लाज्म उसके अंदर पाया जाता है। साइटोप्लाज्म में आरएनए, डीएनए प्रेजेंट होते हैं और राइबोसोम जो है वो बहुत छोटे आकार के पाए जाते हैं। डीएनए की जो डबल स्ट्रैंड स्ट्रक्चर होता है और बैक्टीरियल डीएनए से जो है ये मिलता जुलता रहता है। डीएनए का जो है संरचना जो है वो ज़्यादा पाया जाता है। आठ फोर परसेंट पाया जाता है डीएनए, जबकि आरएनए जो है एट परसेंट पाया जाता है। और साइटोप्लाज्म जो है, इसके अलावा इस साइटोप्लाज्म में ग्वानिन और साइटोसिन पाया जाता है और और साथ ही साथ जो है पोलर बॉडीज जो है वो भी पाई जाती हैं। ये सेल्स जो है देखिए हम यहाँ पर हम दिखा, हमको दिखाई दे रहा है कि एंजाइमेटिक एक्टिविटीज जो है वो उसमें इस सेल के अंदर भी जो है वो मिलती है। अगर हम इसका लाइफ साइकिल देखें तो या तो ये सीधे सीधे जो है लार्ज सेल से एलिमेंट्री बॉडीज बना लेती है, दो दो एलिमेंट्री बॉडी बना लेगी, या फिर लार्ज सेल जो है एलिमेंट्री बॉडीज अपने आप में स्टोर करके रखेगी बहुत समय तक और वो एलिमेंट्री बॉडी बाद में इंटरमीडिएट सेल्स बनाएगी और उस इंटरमीडिएट सेल से फिर से एक नया सेल्स का जो है वो निर्माण होता है। यहाँ पर हम Mycoplasama में देखें तो ये मनुष्यों और प्लांट्स दोनों में जो है बहुत ज़्यादा बीमारी फैलाते हैं, जिनमें से बहुत सी जो बीमारी है वो बहुत ही कॉमन है। जैसे कि हम टॉन्सिल्स को जो है जानते हैं, टॉन्सिल्स भी इसी के द्वारा होता है और साथ ही साथ जो है श्वास नली संक्रमण आदि भी जो है ये Mycoplasama के द्वारा होती है। और यह जो है उन पे अटैक करता है Mycoplasama, जिनकी प्रतिरोधक क्षमता जो है वो कम होती है। तो यदि हम अपनी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा के रखें तो हम इससे फैलने वाली बीमारी से जो है बच सकते हैं। धन्यवाद।